नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का केंद्र सरकार पर निशाना, कहा कोई भी राज्य दिखाए जो एक साल के लिए 100 फीसदी मुफ्त राशन देता है। जी हां, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने एक बार फिर बीजेपी पर निशाना साधा। सीएम ममता बनर्जी ने कहा कि कोई भी प्रवासी श्रमिक पश्चिम बंगाल छोड़कर क्यों नहीं गया, क्यों? क्योंकि हम लोगों की परवाह करते हैं। मुझे कोई भी राज्य बताएं जो एक साल के लिए 100 फीसदी मुफ्त राशन देता है। बनर्जी ने आगे कहा कि बीजेपी दक्षिण कोलकाता के अध्यक्ष और उनकी मां इस बीमारी से प्रभावित थे। उनके कहने पर भी बीजेपी कार्यालय ने मदद नहीं की। मैंने पहल की और उन्हें भर्ती कर लिया। ममता बनर्जी ने कहा कि आयुष्मान भारत में केंद्र केवल 40 प्रतिशत देते हैं और पूरा क्रेडिट लेते हैं। स्वास्थ्य साथी लोगों को शत प्रतिशत मदद दे रही है। इससे पहले ममता बनर्जी ने बताया था कि पश्चिम बंगाल सरकार काफ़ी समय से लॉकडाउन अवधि के दौरान राज्य में वापस आए प्रवासी मजदूरों साथ ही उनके परिवारों के बारे में पूरी जानकारी देने के लिए एक मोबाइल ऐप तैयार कर रही है। कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम का सवाल, कहा क्या कोई हमें वह स्थान बताएगा जहां से चीनी सैनिक विस्थापित हुए थे और जिस स्थान पर वे अब हैं। जी हां, भारत चीन के बीच बॉर्डर पर तनाव खत्म नहीं हुआ है। गलवान घाटी में भारत चीनी सैनिकों के बीच हुए झड़प में इंडियन आर्मी के 20 जवान शहीद हुए थे। इस घटना के बाद से ही भारत ने कड़ा रुख अपनाते हुए चीन को कई मोर्चे पर नुकसान पहुंचाया है। तो दूसरी तरफ देश में इस मसले को लेकर जमकर राजनीति हो रही है। कांग्रेस शुरू से ही इस मसले पर केंद्र की modi सरकार पर हमलावर है। आपको बता दें कि खबर है कि बॉर्डर पर पेट्रोलिंग पॉइंट 15 पर चीनी सैनिक 2 किलोमीटर पीछे हट गए हैं। इसी को लेकर अब कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम ने सवाल पूछा है कि क्या कोई हमें वह स्थान बताएगा जहां से चीनी सैनिक विस्थापित हुए थे। चिदम्बरम ने ट्वीट करते हुए लिखा कि मैं चीनी सैनिकों द्वारा मुक्त करने और वापस जाने का स्वागत करता हूं। क्या कोई हमें वह स्थान बताएगा जहां से चीनी सैनिक विस्थापित हुए थे और जिस स्थान पर वे अब हैं। राहुल गांधी ने अर्थव्यवस्था को लेकर फिर केंद्र सरकार पर साधा निशाना, कहा आर्थिक सुनामी के लिए चेताया था तो बीजेपी और मीडिया ने उड़ाया था मेरा मजाक। जी हां, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने इस बीमारी के समय में देश की अर्थव्यवस्था को लेकर केंद्र सरकार पर निशाना साधा।
राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा कि लघु और मध्यम उद्योग नष्ट हो गए हैं, बड़ी कंपनियाँ गंभीर तनाव में है, बैंक मुसीबत में है। राहुल गांधी ने अपने ट्वीट में लिखा कि मैंने महीनों पहले कहा था कि एक आर्थिक सुनामी आ रही है और देश को इस सच्चाई के बारे में चेताने पर बीजेपी और मीडिया ने मेरा मजाक उड़ाया था। राहुल गांधी ने अपने ट्वीट के साथ लोन मॉरेटोरियम के कारण बैंकों के नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स यानी एनपीए में गिरावट को लेकर एक न्यूज का स्क्रीनशॉट शेयर कर अपनी बात रखी। इससे पहले मंगलवार को राहुल गांधी ने दावा किया था कि सरकार का आर्थिक कुप्रबंधन लाखों परिवारों को बर्बाद करने वाला है। अखिलेश यादव ने कानपुर एनकाउंटर को लेकर सरकार पर साधा निशाना, कहा निष्पक्ष जांच भी उनसे करवाई जा रही है जो खुद कटघरे में खड़े हैं। जी हां, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कानपुर कांड को लेकर सरकार पर निशाना साधा और कहा कि तथाकथित निष्पक्ष जांच भी उनसे करवाई जा रही है जो खुद कटघरे में खड़े हैं। सपा मुखिया अखिलेश यादव ने ट्विटर के माध्यम से लिखा कि उत्तर प्रदेश सत्ता व अपराध के गठजोड़ के उस विभत्स दौर में है जहां पर न तो पुलिस को मारने वाले धुरंधर अपराधी पर कोई कार्रवाई हुई है और न ही उस अधिकारी पर जिसकी संलिप्तता का प्रमाण चतुर्दिक उपलब्ध है। ऐसे में तथाकथित निष्पक्ष जांच भी उनसे करवाई जा रही है जो खुद कटघरे में खड़े हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने खुद को किया होम क्वारंटीन, इस बीमारी के पॉजिटिव मंत्री और विधायक से की थी मुलाकात। जी हां, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने खुद को सरकारी आवास में होम क्वारंटीन किया हुआ है। अब जल्द ही उनका इस बीमारी का टेस्ट किया जाएगा। सीएम के अलावा उनके प्रधान सचिव, प्रेस सलाहकार समेत मुख्यमंत्री कार्यालय के सभी अधिकारियों ने भी एहतियातन खुद को होम क्वारंटीन कर लिया है। हेमंत कैबिनेट के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर और विधायक मथुरा प्रसाद महतो में इस बीमारी के पॉजिटिव होने की पुष्टि हुई है। सीएम हेमंत सोरेन दोनों के संपर्क में आए थे। मंत्री मिथिलेश ठाकुर और विधायक मथुरा प्रसाद महतो के इस बीमारी के पॉजिटिव होने के बाद झारखंड सरकार में हड़कंप मच गया है। मुख्यमंत्री कार्यालय, मुख्यमंत्री आवास को सील कर दिया गया है। मुख्यमंत्री आवास में बाहर से आने वाले लोगों के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है।